नमस्कार दोस्तों माई में जिन लोगों का जनम दिन होता है वो जिद्धी सुभाब के होते हैं साथी, सनकी और लापरवाहब ही इन्हें कहना गलत नहीं होगा इसके लावा इस माहा में पैदा हुए लोगों का वैबहार थोड़ा घमंडी होता है हाला कि ये अच्छी बात है कि ये हर काम को पूरा करके ही छोड़ते हैं इस माहा में जिन लोगों का जनम दिन होता है उनका स्वभाव काफी रहस्मई होता है ये लोग काफी मूरी होते हैं और अगर जोतिष के नजरिये से देखें तो इस महा में पैदा होने वाले जातकों पर देते गुरू, शुक्र और उनकी प्रतम राशी, व्रिशब का सरवाधिक असर रहता है मई में जन्में जातक, शांतिचित, कल्पनाशील वो अच्छे कलाकार होते हैं तो वही इस माहा में जन में जातक पुरुशार्थी होते हैं, ऐसे जातक हमेशा किसी न किसी प्रिकार की खोज में लग रहते हैं, जीवन में कभी भी जान बूज कर ये गलती नहीं करते और अगर संयोग वश कोई गलत काम हो भी जाये, तो ताउमर उन्हें पश्चाताप हो होता है जिसके कारण ये भीड में अपनी अलग पहचान बना लेते हैं, इसके अलावा इनका सुभाव, डॉमिनेटिंग सुभाव का होता है, मई में जन में लोग अपने रिलेशन्शिप को लेकर काफी सीरियस होते हैं, ये शादी से पहले अपनी सीमाएं लांगना इसके लावा संगीत और कलाओं के प्रती समर्पित रहने के लावा ये शानु शौकत में भी जीन में यकीन करते हैं, ऐसे जातक शारिक वा मांसिक रूप से भी मजबूत होते हैं, इनमें एक खास बात ये होती है कि ये कि कम शिक्षित होते हुए भी ये वाकपट्टू हो पूड़ी जिद्दी होने के करण हर काम को करके ही दम लेते हैं, यही सनक इनहें औरों से अलग और सफल बनाती भी हैं, लेकिन इनमें खुद को बड़ा मानने वा असुरुक्षा की भावना के साथ साथ दूसरों से इर्ष्या करने का भाव भी होता है, धरम परायन, भक्त इसी भाव होने से लोगों में इनकी सात्विक छवी होती है, कुंडिली टीवी डेस्क से दिक्षा गुपता की रिपोर्ट इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रही हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें चाथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में सरूर बताएं धन्यवाद